हेलो thank you guys, स्वागत है आप सभी का Cric11 Plus YouTube channel पर। दोस्तों आज बात करेंगे अपन कोलकाता और पंजाब, और दूसरे नंबर पे है बेंगलोर और हैदराबाद। तो आप सभी को पता है इन दोनों वोटों के बारे में अपन है जो बात करेंगे। तो आज सबसे ज़्यादा वोट है वो किस टीम को मिलेंगे उसके बारे में बात करेंगे, आज का प्रेडिक्शन क्या रहेगा उसके बारे में बात करेंगे। तो उन सभी से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सबसे सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। सबसे बड़ी बात है दोस्तों कि वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि मुझे लाइक बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। अब आपको पता ही है क्योंकि लास्ट जो प्रेडिक्शन होता है वो तीन बजे से पहले पहले होता है, पहले मैच का, और दूसरे का सात बजे से पहले पहले होता है। तो दोस्तों इसका जो लाइव अपडेट होता है मैं Teligram Channel पे दे देता हूँ आप सभी को, तो आपको Teligram Channel ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है। तो उसके लिए आपको वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगी, नहीं तो आप Cric11 Plus सर्च करेंगे तो फिर भी आपको Teligram Channel मिल जाएगा। अब चलते हैं Teligram Channel की तरफ। तो कल का रिकॉर्ड क्या रहा वो भी उसके बारे में अपन बात करेंगे जो है वो। तो दोस्तों यह है आपका Teligram Channel, मेरा नहीं है, ये आपका ही Teligram Channel है। 548 मेंबर है अभी तक इसमें। और आप है जो ये नाम देख लीजिए Cric11 Plus Dream11। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा ताकि आप वहां से भी इसे ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अपन प्रेडिक्शन है वो डालते रहते हैं, और जो कल के दोनों मैच ये थे, कल मैंने प्रेडिक्शन दिया था और दोनों मैच अपन ने विनिंग किया था। तो इक्कीस तेईस हज़ार था, अठारह से तेईस हज़ार पंजाब और दिल्ली के बीच में, तो अठारह हज़ार एक सौ सत्तर वोटों से है जो ये जीत गए थे। और इस मैच की अगर बात की जाए तो ये भी है जो सैंतीस हज़ार वोटों से बेंगलोर ने राजस्थान से विन किया था। परंतु आज जो बेंगलोर का मैच है वो राजस्थान के साथ में नहीं है, वो है हैदराबाद के साथ। तो दोस्तों यहाँ पे हैदराबाद को मेरे हिसाब से सत्रह हज़ार वोट है वो मिलने वाले हैं। तो सात मतलब तीस हज़ार के अंदर अंदर है जीतेगी, बाईस हज़ार टू लगाकर तीस हज़ार के अंदर है जो बेंगलोर आज जीतेगी। और बाकी का जो है वो प्रेडिक्शन अपन अंदर चल के बात कर लेते हैं कुल के। तो ये चैनल ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना दोस्तों। एक बात और है आप सभी के लिए, क्योंकि अगर आप Teligram Channel नहीं है या फिर ज्वाइन किया है तो कोई बात नहीं है, आप ड्रीम इलेवन पे है जो जाके मुझे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे भी मैं जो है प्रेडिक्शन डाल देता हूँ और किसको वोट करना है वो भी डाल देता हूँ, और कितने कितने प्रेडिक्शन को आपको सेलेक्ट करना है रिट्रैक वाला वो भी डालते हैं। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, वीडियो के नीचे समझ लीजिए लिंक है आपके पास, वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगी, नहीं तो Teligram Channel पर मिल जाएगी। तो यह लिंक है आपको मिल गई है समझ लो वीडियो के नीचे। जैसे आप वीडियो नीचे जाके इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन आएगा, तो आपको ड्रीम इलेवन पे क्लिक करना, आपका जो आईडी है उस पर क्लिक करोगे। जैसे आप ऐसे क्लिक करोगे तो वो ओपन हो जाएगा आपका, ठीक है, समझ लीजिए है जो आपका ओपन हो गया है। तो यहाँ पे हमारे है जो पैंतालीस फॉलोवर्स है और एक फॉलोइंग है और ग्यारह पोस्ट मैंने डाली है, क्योंकि जितने मैच होते हैं उसकी पोस्ट डालता हूँ जिसमें आप लाइक और वो जो चुनाव चिन्ह भी रखते हैं पता चल जाता है किसको ज़्यादा वोट मिलेंगे। तो ये फॉलो का ऑप्शन है, यहाँ पे आप दबा सकते हैं और हमें फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगी। और आपके जितने भी फैंस है उसको भी आप यहाँ से जो चेयर का बटन है तो वहाँ पर आप है जो शेयर कर सकते हैं, आपको Cric11 Plus का लोगो भी मिल जाएगा। और शेयर कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा।
तो जो प्रडिक्शन रहेगा आज का वो भी दोनों टीम का बता देता हूँ, कोलकाता और पंजाब, फिर है बेंगलोर और हैदराबाद। तो इनकी बात की जाए हैदराबाद बेंगलोर में काफ़ी सारा फ़र्क रहने वाला है, क्योंकि इनको है जो मेरे हिसाब से बीस हज़ार वोट तक मिल जाएंगे। तो बाईस हज़ार से लेकर पच्चीस हज़ार तक बेंगलोर जीतेगी। और कलकत्ता की बात की जाए तो कलकत्ता भी आज काफ़ी टक्कर लेने वाली, क्योंकि चालीस हज़ार वोट पंजाब को आप छोड़ दीजिए, आठ हज़ार, पंद्रह हज़ार और तेईस हज़ार भी डाला इन्होंने। तो मेरे हिसाब से जो पंजाब जीतेगी वो बाईस तेईस हज़ार वोटों से तो नहीं जीतेगी, चौबीस से लगाकर इकतीस बत्तीस हज़ार के अंदर है जो जीत सकती है पंजाब, क्योंकि बाईस हज़ार उस दिन जीती थी पंजाब ने। वही मैच आपको मैं वापस दिखाता हूँ। चलिए, ये जो मैच था कोलकाता और हैदराबाद का मैच था, इसमें है जो कितने वोटों से है जो विनिंग किया वो भी मैं आपको बता देता हूँ। चलिए यहाँ पे तो कोलकाता बीस हज़ार वोटों से उस दिन भी है वो ये मैच जीत गई थी दोस्तों, क्योंकि सामने हैदराबाद टीम थी, पर आज हैदराबाद नहीं, आज पंजाब है, तो पंजाब को कम वोट मिलेंगे। तो बीस और दस और कर दीजिए तो फिर भी तीस हज़ार के अंदर है जो इनका जो है जीत जाएंगे, या तीस हज़ार से ज़्यादा नहीं होने वाला है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इनको इतना वोट नहीं मिलेंगे। चलिए चलते हैं अपनी फिक्स टीम पे वापस। तो आप सभी को पता ही है, Teligram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना और वीडियो को लाइक भी कर देना। आप हमें ड्रीम इलेवन पे फॉलो कर देना, नहीं तो आप ड्रीम इलेवन पे सर्च करेंगे हर हर महादेव सत्रह सौ दस तो फिर भी आपको मिल जाएंगी। चलिए अब कलकत्ता और इसकी बात की जाए तो कलकत्ता को चालीस हज़ार वोटों से विनिंग बताया है, बत्तीस हज़ार से बताया और चौबीस, तो चालीस हज़ार तो होगा नहीं, तो क्योंकि चालीस हज़ार अभी तक किसी भी टीम को नहीं हुआ है। ये दोनों में से एक है जो रहने वाला है, क्योंकि तेईस हज़ार वाला भी नहीं है, क्योंकि तेईस हज़ार से ज़्यादा वोटों से जीत जाएगी, क्योंकि टोटल वोट है समझ लीजिए पैंसठ हज़ार, उसमें से पंद्रह हज़ार वोट पंजाब को मिल जाएंगे, तो पंद्रह और पंद्रह तीस हज़ार चले जाएंगे। जो पच्चीस हज़ार वो पीछे बचेंगे वो वोट बचेंगे, क्योंकि तेईस हज़ार चौबीस हज़ार भी नहीं गया, चौबीस से इकतीस हज़ार के अंदर जीत सकती है ये जो टीम है वो हंड्रेड परसेंट चौबीस से इकतीस या फिर बत्तीस हज़ार से लगाकर भी ये जो मैच है वो उनचालीस हज़ार तक जा सकता है। तो ये दोनों प्रेडिक्शन रहेगा, इन दोनों में से जो लाइव होगा जो मैं आपको तीन बजे से पहले बता दूंगा, चौबीस हज़ार या फिर ये, तो मैं अभी ये डालूंगा, इनमें से कौन सा प्रेडिक्शन जो क्लियर हो रहा है ये तीनों डाल के पता कर लेंगे, सबसे ज़्यादा होंगे उसके अनुसार अपन है जो चलेंगे दोस्तों, क्योंकि मुझे भी लगता है चौबीस हज़ार से लगाकर इकतीस हज़ार है, समझ लीजिए उस दिन उसको बाईस हज़ार वोट मिला था कलकत्ता को पंजाब के सामने, पन हैदराबाद के सामने, परंतु हैदराबाद है नहीं ये पंजाब, मुझे लगता है बारह या तेरह हज़ार वोट ही मिल सकते हैं इनको, या चौदह हज़ार वोट मिल सकते हैं पंजाब को, तो फिर भी है जो इकतीस तक जीत जाएगी, इकतीस बत्तीस हज़ार है, मुझे लगता नहीं है चौबीस से इकतीस मतलब अट्ठाईस हज़ार वोटों से जीत सकती है, ज़्यादा वोट नहीं है, पाँच हज़ार और मिला लेते हैं, बाईस बाईस से जीती थी, पाँच और मिला ले, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, पच्चीस या छब्बीस हज़ार के अंदर अंदर है जो ये मैच खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे लगता है इस प्रेडिक्शन को आपको चौबीस से लगाकर इकतीस ही रखना चाहिए, अभी मत कीजिए क्योंकि आपको लाइव अपडेट है जो मैं दे दूंगा। अब बात कर लेते हैं थोड़ी कोहली की बात कर लेते हैं, क्योंकि कोहली के सामने टीम है हैदराबाद, तो हैदराबाद को भी काफ़ी अच्छे वोटेज मिल सकते हैं, इक्कीस हज़ार वोट है जो हैदराबाद को मिल सकते हैं, परंतु मुझे उम्मीद है कि सत्रह हज़ार वोट हैदराबाद को मिलेंगे दोस्तों। तो चलिए अगर बेंगलोर की बात की जाए तो वो सेम टू सेम प्रेडिक्शन है दोनों में, ज़्यादा है नहीं, तो फिर भी बेंगलोर की आपको है जो सैंतीस हज़ार वोट में से आप पाँच हज़ार और माइनस कर लीजिए, तो फिर भी इकतीस बत्तीस हज़ार वोटों से है जो बेंगलोर जीत सकती है दोस्तों। हैदराबाद के सामने बेंगलोर को थोड़े कम तो है परंतु वोट मिलेंगे, परंतु बेंगलोर है इस मैच को जीत जाएगी, क्योंकि चौबीस हज़ार से इकतीस हज़ार संभव नहीं है। जैसा कि कोलकाता के सामने जो टीम है पंजाब, वैसा ही बेंगलोर भी सामने है, तो यह प्रेडिक्शन है बत्तीस हज़ार से लगाकर रह सकता है, बत्तीस से उनचालीस हज़ार इनका जो प्रेडिक्शन है ये क्लियर हो सकता है। और बाकी का तो जो भी होगा अंत में आप सभी को जो लाइव अपडेट Teligram Channel और ड्रीम इलेवन पे दे दिया जाएगा, तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए और ड्रीम इलेवन को फॉलो कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। ठीक है दोस्तों, तो इसे आप शेयर कीजिए वीडियो को ताकि लोगों तक पहुंचे। तो आप कुल मिला के ये दोनों प्रेडिक्शन ही है, क्योंकि चालीस हज़ार अबव नहीं जाएगा, या तो ये रहेगा या फिर ये रहेगा। मुझे ज़्यादा जो स्थान है कोहली की अगर बात की जाए तो राजस्थान को भी दस हज़ार वोट मिल गए थे कल, तो फिर भी है जो बेंगलोर है जो सैंतीस हज़ार वोटों से है जो विन कर दिया था दोस्तों। तो मुझे आज लगता है सैंतीस से तो नहीं करेगी, पर तैंतीस हज़ार से हंड्रेड परसेंट है जो ये टीम विन कर देगी। तो बत्तीस हज़ार वाला इसके लिए रहेगा और उसके लिए भी वो सेम टू सेम रहेगा। तो बहुत बहुत आपको कैश बोनस मिल गया होगा, नहीं तो मैं आपको है जो यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए ग्यारह घंटे पहले ये जो मैसेज आया था, सौ रुपये कैश बोनस मिल गया है, सौ रुपये, सौ रुपये और पिचहत्तर रुपये। तो मुझे आशा है कि मैं आपको है जो लगभग हज़ार रुपये जो कैश बोनस है वो दिला दूंगा इन सभी मैचों में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए। ड्रीम इलेवन जो भी यूज़ करते हैं उन सभी को इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।